Hello friends, welcome to education stage. Friends, आज की इस वीडियो में ब्याज निकालना सिखाएंगे और चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज में अंतर बताएंगे कि चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है और साधारण ब्याज क्या होता है। वीडियो में बने रहिए और आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, प्रश्न दिया गया है, चार हज़ार रुपये का तीन प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। साधारण ब्याज भी हमें ज्ञात करना है और चक्रवृद्धि ब्याज भी ज्ञात करना है। तो सबसे पहले एक मोटी मसल समझ लीजिए कि चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है और साधारण ब्याज क्या होता है। जैसे आपने किसी को सौ रुपये दिए हैं और वो दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दिया गया है, तो सौ रुपये में आपको दस रुपये एक्स्ट्रा देने होंगे एक साल में। तो इसका मतलब हुआ आपको एक सौ दस रुपये देने होंगे एक साल में, हैं। दूसरे साल में कितना हो जाएगा, दस रुपये और बढ़ जाएंगे तो एक सौ बीस रुपये हो जाएंगे। लेकिन चक्रवृद्धि में क्या होता है कि चक्रवृद्धि ब्याज में पहले वर्ष का ब्याज तो हो जाएगा दस रुपये, सौ रुपये का, ठीक, तो हो जाएगा एक सौ दस। लेकिन जब दूसरे वर्ष का ब्याज निकालेंगे तो इसका ब्याज नहीं निकालेंगे हम, हम इसका ब्याज निकालेंगे। तो इसका ब्याज क्या हो जाएगा, ग्यारह रुपये हो जाएगा, दस प्रतिशत, एक सौ दस का दस प्रतिशत ग्यारह रुपये हो जाएगा। तो कितना हमारा ब्याज हो जाएगा, एक सौ इक्कीस रुपये हो जाएगा। समझ रहे हैं ना आप, एक बार फिर से समझ लीजिए। जो चक्रवृद्धि ब्याज दूसरे वर्ष का निकाला जाता है ब्याज, तो वो चक्रवृद्धि जो ये साधारण ब्याज जोड़ के निकाला जाता है, एक सौ दस रुपये का हम निकालेंगे दूसरे वर्ष, इसको कहते हैं चक्रवृद्धि ब्याज। मतलब ब्याज में फिर जोड़ के ब्याज निकालना, ब्याज में मूल रकम को जोड़ के फिर से ब्याज निकालना, वो चक्रवृद्धि ब्याज कहलाता है। ठीक, तो चलिए पहले हम साधारण ब्याज निकालने का सूत्र बताते हैं, फिर चक्रवृद्धि ब्याज निकालने का सूत्र भी बताते हैं। साधारण ब्याज बराबर होता है, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे समय गुणे दर। ठीक, मूलधन समय दर बटे में सौ, ये होता है साधारण ब्याज निकालने का बहुत ही सिंपल तरीका है ना। तो इससे आप निकाल लेंगे। मूलधन चार सौ, चार हजार, समय दिया गया है दो वर्ष और दर दी गई है तीन प्रतिशत और बटे में सौ कर देना है। ठीक, ये प्रतिशत नहीं लगाना है, ये जो तीन लिखा गया है इसका मतलब ही होता है ये बटे में सौ लग गया, इसका मतलब प्रतिशत लग गया। अब देखिए हल करने के लिए क्या किया जाता है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर दिए जाते हैं और इन आपस में इनका गुणा कर लिया जाता है। तो दो तिया छः, छः गुणे चालीस करेंगे, छः गुणे चालीस तो हो जाएगा ये दो सौ चालीस। कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस। तो हमारा जो ब्याज होगा तो कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस रुपये हो जाएगा। कितने का, चार हज़ार रुपये का। दो वर्ष का ब्याज दो सौ चालीस रुपये हो जाएगा। अब चक्रवृद्धि ब्याज कैसे निकालते हैं, तो देखिए चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए क्या किया जाता है, एक मेन सूत्र होता है, इसको ध्यान से समझिएगा। चक्रवृद्धि ब्याज बराबर ब्याज बराबर पी ब्रैकेट में लिखना है one plus R upon hundred की पावर एन अब माइनस वन। देखिए समझ लीजिए, चक्रवृद्धि ब्याज डायरेक्ट बता रहे हैं हम, हम सी ये कंपाउंड interest चक्रवृद्धि ब्याज डायरेक्ट निकालने का ये सूत्र है, और जो मिश्रधन निकालने का सूत्र होता है वो थोड़ा सा चेंज रहता है, तो उसको भी बाद में बताएंगे। पहले हम डायरेक्ट ब्याज निकालने का सूत्र बता देते हैं। अब पी का मतलब क्या होता है? पी का मतलब होता है मूलधन, ठीक, मूलधन हम हिंदी में लिख देते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। आर का मतलब होता है दर, एन का मतलब होता है समय, वर्ष में समय, ठीक। पी हो गया मूलधन, दर, समय। तो यही तीन चीज़ें दी रहती हैं हमें प्रश्न में, हमको निकालना होता है तो हम आसानी से निकाल सकते हैं। चक्रवृद्धि ब्याज सी आई, कंपाउंड interest इसको कहते हैं, सी I. P का मान कितना दिया गया है? चार हज़ार। वन प्लस are का मान कितना दिया गया है? तीन बटे सौ। और समय कितना दिया गया है? समय दिया गया है दो वर्ष माइनस वन। ये हमने लिख दिया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे थोड़ा सा। चार हज़ार, अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे, एक सौ तीन गुणे एक, एक सौ तीन बटे सौ हो जाएगा, और इसमें घात लगी हुई है, ठीक, माइनस वन, ये इस प्रकार बना हुआ है। अब क्या करते हैं, एक सौ तीन का एक सौ तीन का वर्ग करेंगे, मतलब एक सौ तीन गुणे एक सौ तीन, तो कितना हो जाएगा, एक सौ, एक सौ तीन और एक सौ तीन हो जाएगा एक सौ छः जीरो नौ। अब बटे में कितना हो जाएगा, दस हज़ार। अब माइनस वन चल रहा है, अब बाहर क्या चल रहा है, चार हज़ार, है ना। अब क्या करेंगे, इसको और थोड़ा सा सॉल्व कर लेंगे। यहाँ तक हमने कर लिया था, तो ये पेज नहीं बचा है तो दूसरे पेज में हम लिख के बता रहे हैं। देखिए इसके बाद क्या करना है आपको, चार हज़ार बाहर लिखा गया है, अंदर क्या लिखा गया है, एलसीएम ले लेते हैं। इसके नीचे एक मान के एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा, इसके ऊपर भी आ जाएगा दस हज़ार और नीचे भी आ जाएगा दस हज़ार, तो नीचे वाले को एक बार लिखते हैं, है ना। अब इसके बाद क्या करते हैं, फिर से चार हज़ार, अब देखिए दस हज़ार छः सौ नौ में अगर दस हज़ार घटाएंगे तो छः सौ नौ ऊपर बचेगा, बटे में दस हज़ार बचेगा, ठीक। अब ये सालों कर, कर लेंगे, आसान हो गया। तीन जीरो है तो तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल कर दिया, नीचे बचा दस और चार का गुणा छः सौ नौ में करेंगे तो छः सौ नौ गुणे चार करते हैं, चार नहीं छत्तीस, और चार शून्य शून्य हासिल लगे तीन, और यहाँ आया चार छंग चौबीस, ठीक। अब इसके बाद नीचे जो लिखा गया इसको भी लिख लेना है। तो दस का मतलब होता है एक दशमलव यहाँ लग जाएगा, तो दो सौ तैतालीस दशमलव छः मतलब दो सौ तैतालीस रुपये छः पैसे चक्रवृद्धि ब्याज हमारा बना, ठीक। दो सौ तैतालीस रुपये छः पैसे दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज बना। इस प्रकार ये चक्रवृद्धि ब्याज निकालते हैं। और देखिए साधारण ब्याज हमारा कितना निकल गया था, दो सौ चालीस रुपये, तो थोड़ा सा अंतर हो जाता है तीन रुपये का। चक्रवृद्धि ब्याज का मतलब अब आप समझ गए होंगे कि ब्याज में फिर जोड़ करके ब्याज लगाना उसको चक्रवृद्धि ब्याज कहते हैं। तो ज़्यादा अंतर नहीं आता है, अगर ज़्यादा रकम होती है तो अंतर ज़्यादा आता है, लेकिन अगर छोटी रकम है तो ज़्यादा अंतर नहीं आता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।